जहां राजसभा सांसद विवेत तन्खा का ट्वीट सामने आया है किसानों का दाना दाना खरीदने की CM शिवराज की घोशना पर उन्होंने ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि CM अगर घोशना पर गंभीर है तो कानून बनाए कानून ना बना तो जुम्ला मानी जाएगी CM की ये घोशना अध्यादेश के जरिये या विधान सभा बुलाकर कानून को पास करवाया जाए मदद के लिए हम 48 घंटे दे सकते हैं तो MSP है किसानों का मूलबूत अधिकार ऐसा कहना है विवेक तन्खा का उन्होंने किसानों का दाना दाना खरीदने की CM की CM शिवराच की घोशना पर ये ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि CM अगर घोशना पर गंभीर है तो कानून बनाए और कानून ना बना तो ये सिर्फ एक जुम्ला माना जाएगा इस खबर पर हमाएं साथ अमित सोनी संबादाता जुड़ चुके हैं अमित आप से जाना चाहेंगे कि राजसभा सांसत विवेक तन्खा ने जो ये ट्वीट किया है ये पलटवार किया उन्होंने किसानों का दाना दाना खरीदने वाली CM की घोशना का क्या बेट है इस खबर पर? अमित बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस खबर पर अपडेट के लिए तो जैसा अमित ने बताया कि CM की घोशना पर विवेक तन्खा ने ट्वीट किया उन्होंने कहा कि अगर ये घोशना पर कानून बनाया जाए तब बात बनेगी वरना ये सिर्फ एक जुमला माना जाएगा साथ ही अध्यादेश के जरिये या विधानसभा बुलाकर अगर ये कानून पास कराया जाता है तो मदद के लिए वो 48 घंटे में कानून का ड्राफ्ट बना कर दे सकते हैं